दोस्तों लगातार जो आप लोगों के कमेंट्स थे हमारी वीडियो पर जो पिछली हमने बहुत सारी वीडियो बनाई है डी फार्मिसी और बी फार्मिसी के बारे में आपको बताया बहुत कुछ कैसे आप लाइसेंस लेंगे, कैसे एडमिशन लेंगे, क्या फीस होगी किस उसके बारे में बहुत कुछ आज हम डिसकस करने वाले हैं अपने इस वीडियो में, दोस्तो जादा कुछ जानने के लिए बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तो फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने इस यूटूब चैनल पर जिसका नाम है काउंसलिंग इंडिया और मेरा नाम है विरिंद वर्मा जैसे आप सभी जानते हैं हम देश विदेश की उनिवस्टी स्कॉलिजिस उनके कोर्सिस को एक्स्प्लोर एंड डिव्यू करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तों बैचलर ओफ फार्मेसी का नाम सुनते ही किलियर यह समझाता है कि यह बैचलर डिग्री है बैचलर डिग्री है जो चार साल की होती है जिसके अंदर की आठ समेस्टर में एक्जाम्स कराए जाते हैं वो कैसे एडमिशन होता है फीस क्या होती है सबसे पहले आप य लोगों के सवाल जो हैं वो फीस को लेकर ही हैं आप किसी भी प्राइवेट यूनिवस्टी में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो किसी भी प्राइवेट यूनिवस्टी में जो फीस होने वाली है वो 60,000 से लेकर एक लाग तक परियर की हो सकती है उससे जादा भी हो सकती है अगर दोस्तों आप लोग बात करते हो कॉलिजिस की, कॉलिजिस में फीस कितनी होगी, बैचलर फार्मिसी को करने के लिए जो कॉलिजिस एफिलेट होते हैं PCI से, मतलब की फार्मा कांसल अफ इंडिया से, उनकी फीस भी लगबक 30-40,000 रुपे से लेकर 80,000 रुपे तक हो सकत क्या अपडेट्स आए हैं, इनके लिए वीडियो अक्सर लेकर आते रहते हैं दोस्तों आप चाहते हो फार्मिसी करना, फार्मिसी में आप बी फार्मिसी में ही एडमिशन क्यों ले सबसे बड़ा रीजन तो यह है कि अगर आप डी फार्मिसी करते हो तो आपको एक लाइसन्स मिलता है एक लाइसन्स मतलब कि सिर्फ एक शॉप खोलने का लाइसन्स मतलब कि आप फार्मिसी की शॉप खोल सकते हैं पर अगर यहीं पर आप अगर B-FARMACY कर लेते हैं तो आपको तीन तरह के लाइसंस मिलने की अनुमति मिल जाती है मतलब कि सबसे पहले फार्मेसिस तो आप बन ही जाओगे कैमिस शॉप आप बिलकुल खोल सकते है क्योंकि आपको उसका लाइसंस मिल जाता है PCI के दुवारा, फार्मा काउंसल ओफ इंडिया के दुवारा दूसरा, आपको एक और लाइसंस मिलता है कि होल सेल में मतलब कि आप अपनी जो दवाइं हैं उनको डिस्टिबूट कर सकते हैं आप होल सेल में उसका एक बिजनिस कर सकते हैं और दोस्तो हम अगर बात करें तीसरे बेनिफिट की कि बी फार्मेसि करने के बाद में तीसरा क्या बेनिफिट मिलता है तो आपको benefit मिलता है कि आप अब यहाँ पर drug manufacturing का license भी आपको मिल जाता है मतलब कि आप अपने दवाईयां भी बना सकते हैं वो depend करता है किस level पर आप वो काम करना चाहते हैं दोस्तों यहीं पर अगर देखा जाए bachelor of pharmacy करने के लिए eligibility क्या होगी तो eligibility वही है जो defarmacy की होती है मतलब कि 12th pass होना चाहिए किसी भी एक recognize board से मतलब कि किसी भी एक recognize ऐसे board से जो की concern listed हो जिसकी मानिता प्राप्त वो board हो वहाँ से complete किया है और आपका PCM या PCB दोनों में से कुछ भी आपने किया हो मतलब कि physicist chemistry bio या physicist chemistry math से अगर आपने बारवी पास की है तो आप बिल्कुल pharmacy कर सकते हैं भी pharmacy में admission ले सकते हैं complete करके इन तीनों तरह के license का फायदा आप बिल्कुल उठा सकते हैं दोस्तों कोई भी किसी भी तरह के सवाल है आपके दिल में bachelor of pharmacy को लेकर या टी pharmacy को लेकर आप हमें comment box में जरूर बताएं और साथ ही हम लोगों का follow करना बिल्कुल न भूले हमारे instagram और facebook पेज पर ताकि हर तरह की चोटी बड़ी information आप तक पोच सके सबसे पहले दोस्तों मैं अमीद करता हूँ आज का हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो वीडियो हमारे चनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले साथ में लगा वे लेकिन जरूर दबा दें तक इसी तरह की एजुकेशनल वीडियो आप तक पोच सके सबसे पहले बहुत बहुत शुक्त है दोस्तनेवाद हमारे वीडियो के साथ बड़े रहने के लिए